दोस्तो मेरी आज दिस वीडियो रिपोर्ट विच जथेदार गुर्देव सिंग कौंके श्रीकाल तक साफ़ दे कारजकारी जथेदार जीना नू पुलस हिरासत दे विच C.I.A. जगराओं दे विच तसीहे दे दे के पॉसिबली मारता गया ते उना दी लाश नू खुर्द बुर्द पुलस अफसरामलनों करता गया दो जनवरी 1993 में नू सिद्वा बेट इलाके दे विच उना नू पगोडा दखाया गया दर्साया गया जने के क्या गया कि खाढकों भलनों पुलस पार्टी उत्ते होए हम ले जो कि हथ्यारा दी बरामत की समय उना नू लजान दे होए पुलस टीम उत्ते होया उस वक्त उना नू छुडवा के खाढको सेंगल ले गया Isso वूरी दी पूरी कटना करम देना वेरवा अपनी पिछली रिपोर्ट बेच सांजी कार चुक्या, हाँ, लेकिन ए वेरवा मुकमल नहीं सी, क्योंकि बीपी तीवारी उन्ना की लिख सकते सी, उन्नी की चीजानों अपनी रिपोर्ट देविच लेा सकते सी, जिना दे उना कोल सबूत सी, क्योंकि एस चीजा बेट दे लाके, पूरे जगराओं दे लाके दे विच ए गाल आम सी, ते इस कटना तो बाद, यानि कि 1993 दे विच कुछ दिन बाद ही जथेदार गुरदेव सिंग कौके होना दे पिंड कौके कला विखे, उन्ना दा पोग समागम भी आयोजित किता गया, इस पूरी दी बेटना देनाल जडियां गल्लाबातना बीपी तिवाडी दे रिपोर्ट दे विच दर्ज है गिया ने, उन्ना नू कलमबाद कीता गया है, उस दा वेरवा मैं अपनी पिछली रिपोर्ट दे विच दिता सी, लेकिन आज इस रिपोर्ट दे विच मैं गाल करांगा, गुर गुर्देव सिंग्की ने मेरा गाल बात दोरान भी गाल दसी सी, लेकिन आज मैं कुछ सटीक वेरवे, जो कि मैंनू इना कुछ दिना दोरान अपनी तफ्तीश दोरान हासल हुए ने, मैं ओ थोड़े ना साजे करांगा, जो कि बहुत ही ब्लू कंडे खड़े करते इन वाल वेरवे भी है गिने, लेकिन आपना पूरी दी पूरी बैक्गराउंड दो भी समझांगे, क्यों इस सब कुछ होया, केड़े हलातन दे विच होया, ते उस तो बाद जेड़ी कबर आप दी कोशिश कीती गई, उस दा जिकर मैं अपनी अगली रिपोर्ट विच करांगा, ए इस पोग समागम आयोजन दे मौके होते, जड़े अकाली लीडरों थे पहुंचे, उननों इस पोग समागम दे विच शामल नहीं होन दिता गया, सदार प्रकास सिंग बादल ते सदार गुर्चरन सिंग टोड़ा, जो की इस पोग समागम, जथेदार गुर्देव सिंग इस पोग समागम दे विच शामल दि इजाज़ नहीं दिता गी, यानि कि इस सब नों पता सी कि गुर्देव सिंग कौके होना नूं मार दिता गी, पुलिस कस्टेडी दे विच मौत हो गए, बेशक होना दी, लाश कैसे नों नहीं मिली सी, कुनाज दिस रिपोर्ट दे विच मैं गाल करांगा, वो हलात, परस्तितियां की सी, ये समझना जूरी है क्योंकि एनने कतियां साला बाद अचन्चेत ए रिपोर्ट पब्लिक डोम पुलिक डोमेन दे विच लाके आन, एक उच जो जारू, लेकिन एक बहुत ही डिटेल्ड रिपोर्ट भी सी, चिस दे विच सारे एबिडेंस वगएरा, सारे बयान बगएरा सान, उस दा जे भी कुछ आता पता नहीं है, सो जे कति साला बाद एक रिपोर्ट जो कि आटी आई तहत 2010 दे विच हासल कीती गी रिपोर्ट नो भी पब्लिक डोमेन दे विच जे नहीं ले आनदा जानता, तो मैं नो नहीं समाझ जानता कि लोकानों कति साल बाद जे कोई चीज पब्लिक डोमेन दे विच चांदी है, जे साच दुनिया दे सामने आनदा है, तब फिर आईटी विंगर नो ऐसी प्रॉब्लम की है, फिर इस दी कालवात अगली रिपोर्ट विच करांगे, आज मैं कोई सियासी काल इस रिपोर्ट विच नहीं करांगा, क्योंकि आज दी गुर्देव सिंग कोई के नो क्यों मारा रहा गया, क्यों मारा रहा गया, किते मारा गया, आज दी रिपोर्ट विच मैं तो नो ओग अलबात दासनी चांदा है, जो कि मेरी जानकारी थे मेरे सूतना दे बतावक मैं नो मिली है, इस किसे भी डिटेल दा जड़ा वेरवा है सारी थी सारी डिटेल, जो कि मैं आज थोड़े ला साजियां कर रहे हैं, ए बीपी तिवारी दी रिपोर्ट दे विच शामल नहीं ने, ए मैंनो मेरे सूतना तो जानकारी मिली है, उना पाँ चले थोड़े जा एतिहास दे विच्च, 1992 दी कटना है, पच्ची दिसंबर नो जथे दार गुर्देव सिंग कॉंके हो रहानों उना दे करों चुक्या जानदा है, एक हफ्ते बाग दो जनवरी नो पुलस कस्टेडी विच्चो उना नो पज्या होया दरसाया जानदा है, लेकिन इस तो पहलना दे कुछ साल जड़े 1999, 1992 मैं अपनी अलाग लाग रिपोर करके ही संबोधन करांगा, तो उस वक्त 21 साल दे वेच तेन तेन 4-4,000 लोग मारे जारे सन, पुलस दी कारवाई भी सक्त होई, ते पुलस दी वदी कियां ते तशद्दर दा दोर भी, पैरलली सब कुछी कठात तो रहा, उसे तहत उसे लड़ी दे वेच उनिस सौ बानवे की हो रहा सी, ओन जथेदार गुर्देव सिंघ को के श्री अकाल तक साथ़ दे कारजे कारी जथेदार दे कारजेदार गुर्देव सिंघ को के हो रन दा मिलना जुलना खाड़कू जथे बंदियां दे सिंगा देना जो कि उना नो मिलन आया करते सी आम होंदा सी लुद्याना मुगा जगराओं दा इलाका सी जथे की जो की गड़ मनने जानता सी केलेफ दा खालिस्तान लिबरेशन फोर्स गुर्जंड सिंग बुद्द सिंग वाला जो की केलेफ दे खालकू सरगरव रहने उना इलाके दे ब्लड़ी बलड बात वीच वर सी एक खालकू जथे बंदियां दे ब्लड़ तो हो ए रियासी की जत्थेदार गुर्देव सिंग कौनके बतौर कारजकारी अकाल तक साथ दे जत्थेदार कई अजे है लोग का दी शिकायता सुनाया करते हैं। लोग जत्थेदारां को आजाया करते हैं। उना दी कोई अपसी करेलू चगडे जिस दे विच दहेज नू लाके या किसी लड़की नू कोई तांग करता पया है। कोई नू परिशान करता पया है। या किसी आपसी जड़े प्रामादे रौले जमीना जायदा दानू तो उस तरीके ने शिकायता भी शिकाल तक साब ने जत्थेदार साब को आया कर दिया हैं। तो उना शिकायता नू अग्गे मार्क किता जानदा सी। यानि कि अपने सिगनेचर दे तहत जत्थेदा गुरदेव सिंग कौँके होरा बलों, खाडकू जत्थे बंदिया नू क जेहियां दरखासता मार्क कितियां जारियां सान। उन ए चीदा खुलासा कितो होंदा हैं मैं तुन्हों दासता हैं। डेलों दा इलाका से जित्थे की कपल सबसर होईने दर्शन सिंग डेलों जिना ते कई किसम दे अलजाम लाग दे रहे ने ते क्या गया कि बहुत एक्स डेलों नु टारगेट किता जाना सी गुरजंड सिंग बुड सिंग वाला। केल ए maggलों गुरजंड सिंग बुड सिंग वाला ने एक टीम डू पेजियां तो दस्या गया है कि कि tight जिप सी व 2024 सबार होके ए जड़े militant CAI इना ने कात लगा के हमला प्लान किता इना नो आसे ऐसी कि L1 निशान जड़ी गड़ी पुलस दे सी जो कि उस इलाके मैं डेलों इलाके दी गाल करता है उत्थो जारी सी उन इना खाड़कों दी information दे मताबक दर्शन सिंग डेलों उस इलाके दा बहुती गरम अफसर मन्या जानवाला सक्त अफसर मन्या जानवाला officer उस गड़ी दे विच बैठके L1 निशान दे विच बैठके उस इलाके चो गुजरया सी लेकिन इनफैक्ट उस दे विच दर्शन सिंग डेलों नई सी एक होर पुलस अफसर उस गड़ी बिच ट्रैवल कर रहा तो उस L1 निशान जड़ी गड़ी सी उस उत्ते कार्ट लगा के इस जिपसी दे विच ओ फारिंग होंती है जिस तो बाद आपस दे विच काफी देर तक गड़ीया के दूसरे नो फॉलो कर दियाने उस मामला दे विच बाद दे विचे – क dignya टेलों नो टारगेटते रख्या गया सी ते ओस मामला दे विच जनों तफ़्तीश 辛क गयेो रही नो बाद जान दा पर मुकाबला दे विच क्योंकि इसी कि L1 निशान गटी दे भी जड़ी पुलस पार्टी आरी सी, उसनों एक जिपसी ने रोकिया सी, ते जिपसी तो बाहर खड़े, जड़े खाड़कू सन, इना ने भी पुलस दियां वर्दियां पाईयां हुई असान. जड़ों पूरे दे पूरे मामले दे इन्वेस्टिकेशन हुई पुलस दियां वर्दियां कित्थो लियां गईयां, पूरी शक्ति सुई एक पिंड़ते पहुंची जित्थे कि एक धरजी सी, उने धरजी कौन सी इस दा ना मैंनू क्लियर नहीं पता, लेकिन पॉसिबली इस दरजी दाना, दरंजन सिंग या फिर ओही हरचांद सिंग सी, क्योंकि हरचांद सिंग जो की जगराओं C.I.E. दे बिच लेके आंदा गया सी, मैं पिछले रिपोर्ट विच जिकर किया सी कि हरचांद सिंग अते रंजीत सिंग ना दे दो वेक्तिसन जिना नू पैरलली, सा दोरां C.I.E. दी कस्टेडी बिच रख्या गया, हरचांद सिंग नू 6 जनवरी 1993 जद गुदेव सिंग जथेदार नू पकोड़ा दखाता गया सी, उस तो बाद, लोका ने दबाव तो बाद छुडवाया गया, यानि कि 6 जनवरी ते 9 जनवरी नू हरचांद सिंग अते र हरचांद सिंग सी, हरचांद सिंग दरेंजल सिंग था बेटा सी, दो में दरजी दा काम कारदे सी, तो इस हरचांद सिंग नू चूड़ चक पेंड़ तो गिरफतार कीता जानदा है, लेकिन इस तो पहला हुंदा किये कि जदों दबिश हुंदी है, इस दरजी देख करों, सिर्फ पुलस दियां वर्दियां, कुछ होर पुलस दियां वर्दियां भी मिल दिया ने, ते नाल कुछ अजेहियां चिठियां मिलियां, जो कि ओ दर्खास्ता सर्ण, जो कि जथेदार गुरदेव सिंग कौंके हो रावलों मार्क किती हैं गईयां, साइन किती हैं गईयां, जिनानों अगे खाड को जथे बंदियानों दिता जाना सी, रेफर किता जाना सी कि इस मामरे दाँ नबेडा करन, अपना जोर पाके है किसी किसमदा पर बहाँ पाके दोए पार्टियां देविच सैटलमेंट करांते, ए चीजा मन्या जान दा है कि पिंजादे पिंडा देवि नों इन्वेस्टिगेशन ले लेके आनदा जावे, पॉसिबली एसी इन्वेस्टिगेशन देविच जथेदार गुर्देव सिंग को के नों CIA जगराओं देविच लेके आया जान दा है, मैं पीछली रिपोर्ट देविच जिकर किता सी कि इंस्पेक्टर गुर्मीत ओ एक मिस्टेक सी, इन्वेस्टिगेशन देविच जगराओं देविच जथेदार गुर्देव सिंग को के नों जड़ा इंटेरोगेशन देविच लेके आनदा जान दा है, रंजीत सिंग भी उस वक्त किजी होर मामले देविच चुक्या गया सी, इस सारी दी सारी गल्ला बातना बीचों कुछ ताथ बीपी तिवारी दी रिपोर्ट देविच एस्टैबलिश होंदे ने, लेकिन ओ जड़े बैकवर्ड लिंकेजिज है गिने, कडिया जडिया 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 ने, ओ दर्शन सिंग डेलों उत्ते कात लगाके होए एक हमले, जोकि ओस उत्ते नह पुलस दिया बरदिया रिकवर होई या, ओस दे नाल ही कुछ अज़े ही है, चिठिया जिस दे विच स्रीय काल तक साथ दे कारजकारी जठेदार बनो, खारकू सिंगा नो या जठे बंदिया नो मार्क किते गए लेटर, ओस तो बाद स्वरन सिंग कोटने बनो, बनो, इनाल ही कुछ दे नाल ही कर्द डेरोगेशन होँ दिया, पाद दे विच बीपी तिवारी ते रिपोर्ट दे विच हरचांद सिंग ते रंजीज सिंग दे जड़े बयान सी और नो कलम बद भी किता गया, उने तरह हो गतना करम जिस तहत गुरुदेव सिंग कोटने ह पूरा दे बिच इदो में हथो पाई भी होए जिस्तो बात की ओ पूरा दा पूरा जड़ा कस्टोडियल इंटेरोगेशन है सक्ती पूलस दी जड़ी की यूजल होना दे बिच होया कर दी सी ओ शुरू होंदी है उस्तो बद दा पूरा पूरा कटना करम अंदर खाते की होया यह ता नहीं पता लेकिन बीपी दे बारी रिपोर्ट दे बिच तरीकां दे असाबना चीजां स्टैबलिश कीती हैं गही हैं कि तकरीबर एक हफते तक उठे गुर्देव सिंग कौके होना नो रख्या गया उस्तो बाद रात दे हनेरे दे बिच सी आई जगराउं तो सिद बेट दे थाने दे बिच गुर्देव सिंग कौके नो लेंदा जानदा है एचीज दसी जारी एक ते दो जनुवरी उननी सो तरानने में दी दर्मैनी रात हो सकती है जेडी मैं काल तो नो हुन दसन जारे हैं बहुत इंपॉर्टनेंट है बहुती त्यान ना सुन वाली है बहुत अजे है चेश्मदीद दे बहुत लोगसान जिना नो गुर्देव सिंग कौके नो कित्थे किस कमरे दे बिच मारा गया एचीदी जानकारी बहुती कॉमन प्लेस सी बेशक होना दे परिंड दे आल इलाके दे लोका नो ये चीजाना बारे ना पता होवे लेकिन सद् इस्वा बेट दा थाना और तोने सद्वा दे घडाना निदी इसेचो दा ने राव्ड कार्टि में लाके परिसर सी सेकुल है ठाला ने समय नहीं बनि विल्डिंग उसे कॉत दे परोटि धि इडिशनल एसेच चो सिद्वा बेट दे उस दो कमरें दे क्वाटर दे विच इंटेरोगेशन के लिए या केलिग इंटेरोगेशन तो बाद जथेदार गुर्देव सिंग कौके नू ल्यांदा गया एदस्या जानदा है कि रात दे है नेरे दे विच जथेदार दते वधीकियां खिलाफ आवाज चुकन दी खिम्मत हमाकत कोई करया नहीं सी कारदा तो उसे काले दोर दे विचे इसाब कुछ हुंदा जा रहा जा रहा सी ए गल्ना ते खबरां लोकां तक पहुंचियां कौके तक भी पहुंचियां लेकिन ज़्यादा डिटेल्स किसी मनुख्य दिकार जड़ी जथे बंदियां ने भी कोशिश की थी कि पता लग सके कि जथेदार गुर्देव सिंग कौके नूं कित्थे मारा गया लेकिन सद्वा बेट दे थाने दे परिसर दे अंदर एसेचो दे कौटर दे सामडे एडिशनल एसेचो दे दो कमरें दे कौटर वी ओसेचो दे कौटर दे विच कोई सोन दी हिम्मत नहीं कहता इवन पुलस मुलाजम दे पुलस करमचारी जड़े उस थाने परिसर दे बिच तेनात रहे और उस कमरें दे बिच जाया नहीं संकार दे आसपास चाब अरताउन वाले जड़े ब्रेडियां फडियां हुंद उठे आके दस्या सी कि एना लोका ने रात उनों एक माड़ा काम किता है थे और जड़ी साब सफाई को खून देनाल कमरा पार चुक्या हूं था जिनों किसी भी व्यक्ति नों एस अनमनुखी तरीके देना उस दे काटबाट किती जाए ओ सफाई उस फीन्नों ना दी महिला ने किती सी हुन एस सारियां गल्ला बातां जड़ियां की निकल रही है ने मेरे सूत्रा दे मताबक मैंनों मिल रही है ने बीबी ते वाड़ी रिपोर्ट दे बिचे एना जिकर नहीं है शायद लेकिन ए जड़ी जानकारी है गी है इस दो ते कोई कारवाईता ता होंती ना पॉसिबली होई सी जिसनों कबराप करन दी कोशिश कीती ते जिस हुते पंजाब बुलस दे एक एड़ी जीपी बीपी ती वाड़ी जिनना ने बहुती तडले दे नाले रिपोर्ट लिखी ओ गए से दमां बेट इलाके दे विचे थाने दे विचे गए उस उना सारियां जगराओं दे सिया ये तो लेके उत्थों दे स्थाने सरदर दा होना ना ने दोरा कीता कोंके पिंड दे बिच गए दवाईयां दर्ज कीतियां इस सारी दी सारी कारवाई तो बाद होना दी रिपोर्ट जो आंधी है उस तो आट एक्शन टेकन की सी बहुत से लोग जो कि जो कहरे होनगे कि शैदे रिपोर्ट दे बनाना कोई होर मकसद है या काली दनों को नीमा दखाना बादला नो टार्गेट करना ये फालतूद यह बेकार गया गला ने कोई किसनों टार्गेट करना नहीं चाहरा है एक एतिहासिक एड़ा वड़ा दुखांत वाप्रया होग जो कि तो नू होगा दे बनाना कोई होगे लेकिन किस केस दे विच होई किसने करवाई ते क्यों उसनों खोन देता गया एह होर वड़े खुला से ने जो कि तो नू होर सोचले मजबूर करने गे पन्त दे ना दे उत्ते सरकारां चलान वाली या पार्टियां ते लीडरा नू जवाब देने ओक्खे होणगे आज भी ओक्खे ने पहला भी इना ने बेदवियां दे मामले तो लाके कई होर मामले दे विच इना उकोल जवाब नहीं है गे ने लेकिन हुन जदो एचीज जागे जाहर हो रियां ने इना ने की जवाब देने खैर बहुत से लोग इस कटना करम दे ना जुड़े हो दूयां दे विच नहीं ने कती साला बाद इस मामले दे विच होर की हो सकदा है की नहीं हो सकदा एचीज थोड़ी परचोल में अपनी रिपोर्ट बिच करांगा है कि ने काफी हट तक इना दे विच बहुत डिटेल्ड अकाउंट में नल सांजा की तक है जिना दे विच चो कुछी पार्ट में थोड़े सामने रख पाया है जादा अजेहे फैक्ट्स ने जिनानों शाद बयान भी कर पाना बहुत मुश्किल है तो अगली रिपोर्ट द वारे कोई तोड़े टिपड़ी होई कमेंट होई जरूर करो थैंक यू